उजड़ी हुई दुनिया को तू आबाद न कर, बीते हुए लम्हों को तू याद न कर। एक कैद परिंदे ने ये कहा है हमसे, मैं भूल चुका हूँ उड़ना, मुझे आज़ाद न कर। नमस्कार, आज मैं आशना आप सभी के समक्ष फिर एक बार एक कहानी का सारांश लेकर प्रस्तुत हूँ। इस कहानी का शीर्षक है उसने कहा था और इसे लिखा है चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी ने। तो हर बार की तरह इस बार भी हम कहानी शुरू करने से पहले कहानी के रचनाकार के बारे में थोड़ा जानेंगे और उनकी जीवन शैली पर थोड़ा प्रकाश डालेंगे। और हाँ, सबसे इम्पॉर्टेंट बात, इस कहानी को सुनने के लिए, समझने के लिए ट्रस्ट करके इस वीडियो पे क्लिक किया है ना, तो एंड तक बने रहने की हिम्मत भी रखना। ये नहीं कि बस बीच में ही छोड़ के चल दिए। नहीं यार, बीच में छोड़ के चले जाना कहाँ की समझदारी है बताओ। इतनी देर से तुम जो यूट्यूब पे या गूगल पे या कहीं भी सर्च कर रहे थे, easy explanation on this chapter, short video on this chapter, small tricks to remember this chapter etcetera, जो भी था, क्या पता वो सर्च यहाँ पे ख़त्म हो जाए, क्या पता तुम्हें ये चैप्टर यहीं समझ आ जाए। एक बार एंड तक देखो तो, नहीं पसंद आए, नहीं समझ आए तो चले जाना, लाइक तो दूर की बात है, सब्सक्राइब भी मत करना, नहीं बोलूँगी मैं। लेकिन अगर समझ आ गया तो इसमें किसका फ़ायदा होगा? तुम्हारा फ़ायदा होगा। तुम्हारा ये एक चैप्टर का जो बर्डन है ना वो कम हो जाएगा कि हाँ मेरा रिवीजन का ये चैप्टर ख़त्म हो गया है, अब मुझे इस चैप्टर में कोई डाउट्स नहीं है, अब मैं दूसरे चैप्टर्स पे कंसंट्रेट कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो यहाँ पे फ़ायदा तुम्हारा ही है। तो प्लीज़ एंड तक बने रहना, एक बार एंड तक देखो, बीच में छोड़ के मत जाना। चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का जन्म 7 जुलाई अठारह सौ तिरासी यानी 1883 को जयपुर राजस्थान में हुआ था। और माना जाता है कि जो इनके संबंध हैं वह राज पंडित घराने से रहे हैं। और इनके जो पिता हैं उनका नाम पंडित शिवराम शास्त्री था और इन्हीं की तीसरी पत्नी यानी लक्ष्मी देवी जी ने चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी को जन्म दिया था। चंद्रधर जी की प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा जयपुर में ही हुई और इन्हें संस्कृत का ज्ञान या वेद पुराणों का ज्ञान घर पे ही दिया गया। इन्होंने इलाहाबाद के विश्वविद्यालय से बीए किया और कलकत्ता के विश्वविद्यालय से एमए। इन्होंने अजमेर के मेयो कॉलेज में टीचर के तौर पर काम भी किया है और जो मासिक पत्रिकाएं आती थी उनमें इन्होंने समालोचक के संपादन का काम भी संभाला है। अगर मैं इनकी रचनाओं की बात करूं तो जहां तक मैंने पढ़ा है, जहां तक मुझे रिसोर्स मिल पाए हैं, इन्होंने अपने जीवन काल में सिर्फ तीन कहानियाँ लिखी, सुखमय जीवन, बुद्धू का कांटा और उसने कहा था। पर इन्होंने बहुत सारी कविताएं लिखी, बहुत सारे निबंध भी लिखे और कुछ फेमस निबंध की अगर मैं बात करूं तो वो होंगे मोर सी मोही कुंठाव, कछुआ धर्म, पुरानी hindi, आँख इत्यादि। इनके लिखने की जो भाषा शैली है वह खड़ी बोली hindi ही है और इन्होंने अपने लेखन में संस्कृत के कुछ अप्रचलित शब्द और लोक भाषा के शब्दों का भी इन्होंने प्रयोग किया है। और इनकी मृत्यु उनतालीस साल की आयु में ही पीलिया हो जाने के कारण 12 सितंबर 1922 को काशी में ही हो गई थी। तो अब हम बढ़ते हैं अपनी कहानी की तरफ, जिस कहानी का शीर्षक है उसने कहा था। तो कहानी शुरू होती है दो बच्चों से, एक लड़का एक लड़की। लड़का 12 साल का था और लड़की लगभग 8 साल की। अब आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि इन दोनों की मुलाकात कैसे हुई। तो इन दोनों की मुलाकात अमृतसर के भीड़ भरे बाजार में हुई, जहाँ पर ये लड़का उस लड़की को टांगे के नीचे आने से बचा लेता है। अब आप सोचोगे टांगे क्या होता है, तो टांगे बेसिकली अगर मैं इंग्लिश में कहूँ तो कैरेज होता है, मतलब घोड़ा गाड़ी यार। तो बस,
एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा।
और इसके बाद से ना फ्रीक्वेंटली उनकी मुलाकातें होने लगी, लाइक कभी बाज़ार में, तो कभी सब्जी वाले के यहाँ, कभी दूध वाले के यहाँ, कभी किराने वाले के यहाँ, तो कभी कहीं तो कभी कहीं। और हर बार ना लड़का लड़की को छेड़ते हुए ये सवाल पूछता कि तेरी कुड़माई हो गई क्या? तो कुड़माई यानी मंगनी, सगाई। तो लड़का लड़की को हमेशा छेड़ते हुए पूछता कि तेरी कुड़माई हो गई। तो छेड़ना not in the literal sense, but समझ गए ना तुम लोग मैं क्या कहना चाहती हूँ। तो वो ऐसे उससे सवाल पूछता और लड़की हमेशा शर्मा कर उसे धत करके वहाँ से भाग जाती शर्माते हुए। तो ये सिलसिला कुछ दिन तक ऐसे ही चलता रहा, लेकिन कहते हैं ना, नथिंग लास्ट फॉर एवर। एक दिन फिर लड़की ने लड़की को छेड़ते हुए हर बार की तरह यही पूछा कि तेरी कुड़माई हो गई क्या? लेकिन इस बार ना जवाब में लड़की ने धत कह के शर्माया नहीं। लड़की ने ये कहा कि हाँ, मेरी कुड़माई हो गई है। शायद वह दिन उस लड़के के लिए नथिंग लास्ट फॉर एवर ही था। अपने सवाल के बदले जब लड़की का धत कहना और लड़की का शर्मा जाना उसे मिलता था, तो लड़की के मन में उसके प्रति प्रेम बढ़ने लगा था। लेकिन जब लड़की उससे कहती है कि हाँ मेरी कुड़माई हो गई है, वह सिचुएशन कहीं ना कहीं उस लड़के के लिए दिल दहला देने वाली थी। क्यों? क्योंकि यार दिल टूटा था उसका। उस दिन जब वह वापस घर लौट रहा था तो हर किसी से रास्ते में टकरा ही रहा था। कुत्ता मिला तो कुत्ते को मारने लगा और जो भी मिला उस पर गुस्सा ही कर रहा था। तो दिल क्या टूटा हुआ है तो अपनी सद्बुद्धि सुधबुद्धि ही खो बैठा था। अब वो निब्बा निब्बी वाला कॉन्सेप्ट यहाँ मत लगाना, निब्बा निब्बी वाला कॉन्सेप्ट बहुत ही अलग है। मतलब यार देखो ना, वो ज़माना भी कितना पुराना था, कौन सा ज़माना था वो। वहाँ पे अरेंज मैरिज जब होती थी तो बच्चों की शादी करवाती जाती थी, तो यहाँ पे तो लड़का फिर भी बारह साल का था, राइट। और एक इनोसेंट लव जो होता है ना, वो एक अलग ही चीज़ होती है, वो निब्बा निब्बी से बिल्कुल डिफरेंट होती है। तो वो दोनों एकदम ही डिफरेंट है, उन्हें कंबाइन करने की कोशिश मत करना, ठीक है। बट यार कहते हैं ना, मतलब पहला पहला बच्चों वाला प्यार था, बचपन का प्यार था, तो टूटा तो बस यार वो ज़माना ही अलग था ना, आजकल तो <laughs> क्या ही बताऊँ। चलो पढ़ते हैं। फिर कहानी में आता है पच्चीस साल का लीप। यहाँ पर दिखाया जाता है कि लैना सिंह नाम का एक व्यक्ति सेना में भर्ती हो जाता है, जो बहुत ही ज़्यादा निडर और बहादुर होता है। और सेना में ही इनकी दोस्ती सूबेदार हजारा सिंह, वजीरा सिंह और बोधा सिंह से हो जाती है।
एक बार की बात है जब सूबेदार हज़ारा सिंह लहना सिंह को अपने घर पर बुलाते हैं और सूबेदार की जो पत्नी, सूबेदारनी कह लो, वह लहना सिंह को पहचान जाती है। अब पहचान जाती है मतलब मतलब ये कि जो फर्स्ट पार्ट में लड़का लड़की लड़का लड़की हम कर रहे थे ना, उनके नाम बताए थे क्या मैंने? नहीं ना। तो वो लड़का था लहना सिंह और वो लड़की थी सूबेदारनी, समझे? फिर सूबेदारनी लहना सिंह को अपने पास बुलाती हैं और कहती हैं कि बचपन में तुमने मेरी रक्षा की थी। हालांकि लड़का नहीं पहचान पाया उस लड़की को, लड़की ने तो पहचान लिया कि हाँ ये वही लड़का है जो मुझसे बचपन में बार बार पूछा करता था कि तेरी कुड़माई हो गई क्या, लेकिन लहना सिंह नहीं पहचान पाया लड़की को, क्योंकि उस टाइम या बच्ची थी वो। तो जैसे जैसे बड़ी हुई तो चेंजेस आने लगे, फेशियल चेंजेस आने लगे, तो बस नहीं पहचान पाए फिर वो। और वो शायद से भूल ही चुका था उस लड़की को, कहीं ना कहीं वह उस लड़की को भूल चुका था, तो वो नहीं पहचान पाया। तो वो उसे बुलाती है और वो कहती है कि बचपन में तुमने मेरी जान बचाई थी और आज मैं तुमसे रिक्वेस्ट करूँगी कि जिस प्रकार तुमने मेरी रक्षा की थी उसी प्रकार तुम युद्ध भूमि में मेरे पति और मेरे बेटे की भी रक्षा करोगे। लहना सिंह को सब याद आ गया, लेकिन उन्होंने वचन को ईमानदारी से निभाने की भी कसम खाई। इन्होंने कोई पक्षपात नहीं किया कि इसकी वजह से मेरा बचपन का प्यार या मेरा पहला प्यार मुझसे दूर हुआ तो मैं इसकी रक्षा क्यों करूं, ऐसा कुछ नहीं किया। उनके दिमाग में ऐसा कुछ भी नहीं था। उनके दिमाग में सिर्फ यही था कि उन्होंने सूबेदारनी को वचन दिया है और उन्हें वह वचन निभाना है। तो यहाँ से ना हमें ये सीख मिलती है कि अगर आप किसी से सच्चा प्यार करते हो ना, तो आप कभी भी उसको हानि पहुँचाने की कोशिश नहीं करोगे, भले ही वह आपके साथ है या नहीं है, आप हमेशा उसी के हित के बारे में सोचोगे। फिर वह दिन भी आया जब प्रथम विश्व युद्ध के मोर्चे पर इंग्लैंड की ओर से लहना सिंह, वजीरा सिंह, सूबेदार हजारा सिंह और उनके बेटे बोधा सिंह युद्ध लड़ने के लिए जाते हैं। जर्मनी की सेना उन लोगों पर हमला बोल देती है और लहना सिंह अपनी जान पर खेलकर जर्मन सैनिकों से लड़कर उन लोगों की रक्षा करते हैं जिन लोगों की रक्षा करने की उसने कसम खाई थी। लहना सिंह बहुत बुरी तरीके से घायल हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा तरी, गंदी तरीके से ज़ख्मी हो जाते हैं। हालांकि ऐसा नहीं है कि हज़ारा सिंह और बोधा सिंह घायल नहीं थे, घायल वो भी थे, परंतु बहुत ज़्यादा ज़ख्मी लहना सिंह हुए थे क्योंकि उन्होंने अपनी जान पर खेलकर इनकी जान बचाई थी। जब एम्बुलेंस इन लोगों को लेने आती है तो उसमें जगह कम पड़ जाती है और लहना सिंह खुद ना बैठकर, यहाँ तक कि घायल अवस्था में थे, बहुत ज़्यादा ज़ख्मी थे वह, फिर भी वह खुद ना बैठकर बोधा सिंह और हज़ारा सिंह को बैठा देते हैं और चलते चलते उनसे यह कहते हैं कि जब आप घर पहुँचें तो सूबेदारनी से कहना उसने जो कहा था मैंने पूरा किया। तो अगले दिन अखबार से पता चल जाता है कि जो लहना सिंह थे वह धावों से मारे गए और इस तरह से लहना सिंह अपनी जान गंवाकर अपने वादे को पूरा करते हैं। तो यह कहानी त्याग, प्रेम और देशभक्ति के इर्द गिर्द घूमती है। इसी के साथ हमारी ये कहानी समाप्त होती है और एंड तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।